Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की सोशल साइंस एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं international organization की सीरीज के अगले महत्वपूर्ण ऑर्गेनाइजेशन यानी कि महत्वपूर्ण संगठन g20 के बारे में। g20 यानी कि द group of 20, 20 देशों का समूह। ऑलराइट, तो इसके पहले मैं आपको कई सारे international organization के बारे में बता चुकी हूं। अगर आपने वो सारे नहीं देखे हैं तो जल्दी से जाइए और फटाफट से सारे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में देख लीजिए। शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ। जी हाँ, और मैग्नेट ब्रेन्स आप सभी के लिए कई सारे top courses Hindi medium, English medium दोनों मीडियम में उपलब्ध कराता है। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज जो है आ, हिंदी और इंग्लिश में cbse board, MP board, UP board, bihar board, Delhi board और राजस्थान बोर्ड के लिए उपलब्ध है। और उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है जहां पर एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज हम g20 के बारे में। आखिर क्या है g20? ऑलराइट, तो g20 जो है एक समूह है, एक ग्रुप है, द group of 20 जिसे कहा जाता है। तो विश्व बैंक एवं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रतिनिधि यूरोपीय यूनियन और 19 देशों का एक समूह है। वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक यानी कि वर्ल्ड बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रतिनिधि यूरोपीय यूनियन और 19 देशों का एक समूह है, जिसकी स्थापना कब हुई थी? जिसकी स्थापना 1999 में हुई थी। अब इसका उद्देश्य क्या होता है, g20 का उद्देश्य क्या है, क्योंकि इस, इसकी स्थापना करी गई है। तो देखें, वैश्विक अर्थव्यवस्था में, ठीक है, वैश्विक अर्थव्यवस्था में प्रणालीबद्ध महत्वपूर्ण औद्योगिक और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं को एक साथ लाने हेतु महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करना। जो विश्व की महत्वपूर्ण अर्थव्यवस्थाएं, बड़ी-बड़ी अर्थव्यवस्थाएं हैं और जो देश की विकासशील अर्थव्यवस्थाएं जो भी विकास कर रही हैं, दोनों को साथ में लाना और सबका विकास करना एक उद्देश्य। दूसरा उद्देश्य देखें साथ में, g20 सदस्य विश्व सकल घरेलू उत्पाद के 80% से अधिक, विश्व के सकल घरेलू उत्पाद में g20 के जितने भी सदस्य हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में पूरे वर्ल्ड के 80% योगदान करते हैं। कितना? पूरे विश्व का 80% योगदान g20 से आता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट में, ठीक है। फिर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के 75%, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में 75% योगदान देते हैं g20 और विश्व की 60% आबादी का प्रतिनिधित्व करते हैं। यानी कि g20 में जितने भी सदस्य देश हैं उनकी आबादी कितनी है? उनकी आबादी 60% से भी अधिक है।
ऑलराइट, यहाँ पर आपको इस मैप के माध्यम से, वर्ल्ड मैप के माध्यम से g20 देशों को बताया गया है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नीले रंग पर। ये देखो भैया, नीला रंग दिखाई दे रहा है आपको, क्या कहते हो, दिखाई दे रहा है? हाँ, तो यहाँ पर क्या है, ये है यूरोपीय संघ की सदस्यता के द्वारा प्रतिनिधि देश हैं। और नीचे ग्रीन कलर में क्या है, अफ्रीकी संघ की सदस्यता के द्वारा प्रतिनिधि देश। जो देश अफ्रीकी संघ की सदस्यता के द्वारा इसमें शामिल हुए हैं और यूरोपीय संघ की सदस्यता के द्वारा इसमें शामिल हुए हैं, वो दिखाए गए हैं। फिर पिंक कलर में क्या दिखाया गया है आपको, स्थायी रूप से आमंत्रित देशों के बारे में बताया गया है। ये जो देश हैं स्थायी रूप से आमंत्रित देश हैं, जो कि कहा जाए तो इनको सम्मेलन में बुलाया जाता है, पर ये सदस्य नहीं होते हैं। ठीक है, जब जब g20 का सम्मेलन होता है तो हर बार इनको सम्मेलन में, कॉन्फ्रेंस में बुलाया जाता है, लेकिन ये सदस्य देशों में शामिल नहीं होते हैं। अब g20 के कार्यों की चर्चा कर लेते हैं कि g20 के कार्य कौन-कौन से हैं। तो g20 के कार्यों को दो ट्रैक्स में विभाजित किया जाता है। कौन-कौन से ट्रैक्स हैं? एक है भाई साहब फाइनेंशियल ट्रैक, ठीक है, एक क्या है, एक है फाइनेंस ट्रैक और दूसरा है शेरपा ट्रैक। अब फाइनेंस ट्रैक और शेरपा ट्रैक का काम क्या है, क्या मतलब है इन दोनों का? ठीक है, फाइनेंस ट्रैक वही पैसों के लेन देन की बात आ रही है, सीधी सी बात है, वित्तीय मामलों की बात आ रही है। ठीक है, तो g20 समूह के वित्त मंत्री एवं केंद्रीय बैंक के गवर्नर और उनके जितने भी प्रतिनिधि हैं, प्रतिनिधियों के साथ सभी बैठकों में वित्तीय विनियमन, राजकोषीय मुद्दे और मुद्रा पर केंद्रित विषयों पर इसमें कार्य होता है। वहीं शेरपा ट्रैक वित्तीय मुद्दों को छोड़कर अन्य दूसरे सारे मुद्दों पर काम करता है। नाम ही उसका शेरपा। तो शेरपा ट्रैक क्या करता है? शेरपा ट्रैक राजनीतिक जुड़ाव, पॉलिटिकल काम करता है, यानी कि जितने भी g20 के सदस्य देश हैं वो आपस में पॉलिटिकल रूप से, राजनीतिक रूप से कैसे जुड़े हुए हैं या उन्हें राजनीतिक रूप से कैसे जुड़ना चाहिए। भ्रष्टाचार का विरोध, जी हाँ, जो g20 देशों के बीच अगर किसी भी देश में करप्शन की संभावना है या हो रहा है तो उसका विरोध कैसे किया जाए, उसको कम करने के प्रयास कैसे करे जाए, उस पर चर्चा करी जाती है। विकास यानी कि डेवलपमेंट, ऊर्जा और एनर्जी जैसे व्यापक मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करता है शेरपा ट्रैक। तो g20 के कार्यों को इस तरीके से दो ट्रैक्स में बांटा गया है, एक है आपका फाइनेंस ट्रैक और एक है आपका शेरपा ट्रैक। ऑलराइट, ये हो गए इसके कार्य। इसके बाद g20 समूह के सदस्यों की हम बात करें तो g20 समूह के सदस्य में है अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, यूरोपियन यूनियन। सबसे पहले क्या जाना, अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, European Union, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, जापान, मैक्सिको, रूस, सऊदी अरब, दक्षिणी अफ्रीका, दक्षिणी कोरिया, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका, ये सब g20 में शामिल हैं। फिर स्पेन को एक स्थायी गैर सदस्य के रूप में आमंत्रित किया जाता है जो प्रत्येक वर्ष g20 सम्मेलन में भाग लेता है। अभी हमने पिंक कलर में कुछ देश देखे थे, कैसे देखे थे कि जो g20 में स्थायी रूप से आमंत्रित किए जाते हैं सम्मेलन में हर बार, लेकिन वो गैर सदस्य हैं, मेंबर नहीं है g20 के, ठीक है, लेकिन स्थायी रूप से हमेशा हर वर्ष आयोजित किए जाते हैं। तो स्पेन जो है एक स्थायी गैर सदस्य के रूप में आमंत्रित किया जाता है जो प्रत्येक वर्ष g20 कॉन्फ्रेंस में भाग लेता है। ये बात हो गई g20 समूह के सदस्यों के बारे में। अब हम जानेंगे g20 सम्मेलन में भारत की प्राथमिकताएं क्या-क्या हैं, भारत का क्या रोल है, भारत की भूमिकाएं क्या हैं, g20 समूह से भारत की क्या प्रायोरिटी रहती, क्या प्राथमिकता रहती कि हमें ये काम करना है, क्या प्राथमिकताएं हैं g20 में भारत की। तो देखें, भ्रष्टाचार से लड़ने के लिए कर अपवंचन की जांच करना। करप्शन कैसे हो सकता है? टैक्स से। सरकार के पास पैसा कहां से आता है? किसी भी देश की सरकार हो, पैसा कहां से आता है? टैक्स से आता है, कर से आता है। तो सरकार के पास जो कर से पैसा आ रहा है वहीं से तो करप्शन हो जाता है भाई। तो ये देखना कि कितना इनकम, कितना टैक्स आया, उस टैक्स का क्या हुआ, कितना कहां खर्च हुआ और कहां कितना बीच का माल निकाला गया, यानी कि कहां भ्रष्टाचार हुआ, ठीक है। तो वो फिर उसके बाद आतंकवादी वित्त पोषण को अवरुद्ध करना, कहीं आतंकवाद को फाइनेंशियल हेल्प तो कहीं से नहीं करी जा रही है, तो उस पर रोक लगाना, प्रतिबंध लगाना, प्रेषण की लागत में कटौती करना, प्रमुख दवाओं तक बाजार की पहुंच को बढ़ाना, विश्व व्यापार संगठन में सुधार, डब्ल्यूटीओ में सुधार और पेरिस समझौते को पूर्णतः लागू करना, ये सारी प्राथमिकताएं हैं g20 सम्मेलन में भारत की। तो ये बात हुई g20 के बारे में। और इसके पहले मैंने आपको कई सारे international organization के बारे में बताया है, कई सारी ट्रिक्स भी उनके बारे में मैंने आपको बताई है। अगर अभी तक आपने g20 से रिलेटेड, g20 के अलावा बाकी ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन प्राप्त नहीं की है तो जल्दी से जाइए और बाकी के ऑर्गेनाइजेशन को भी एक बार देख लीजिए। और उसके पहले दो सीरीज और मैंने आपको कराई है। एक रही है इतिहास के प्रमुख व्यक्तित्व की, यानी कि इतिहास की जितनी भी मुख्य पर्सनालिटीज हैं, मेन पर्सनालिटी है, उनके बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया है, शॉर्ट्स वीडियो के माध्यम से बताया है, डिटेल में बताया है। तो जल्दी से जाइए और वो सारे वीडियोस भी देख लीजिए और अपने भारत देश के इतिहास को जानिए। उसके बाद current affair with general facts की सीरीज भी मैंने आपको प्रोवाइड कराई है। उसमें करंट अफेयर के साथ आपको उससे रिलेटेड जितनी जनरल इंफॉर्मेशन हो सकती है, जितने फैक्ट्स हो सकते हैं, वो भी मैंने आपको बताए हैं। तो जल्दी से जाइए और वो सारे वीडियोज आप सभी देख लीजिए। ऑलराइट, तो अगर आप हमारे डेली के लाइव लेसन और रिकॉर्डेड लेसन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर।
Magnet brains India का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे top courses Hindi medium, English medium दोनों में उपलब्ध है। cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है जहां पर एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास आपके लिए उपलब्ध हैं, Vedic maths, crash course, spoken English और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध कराए जाते हैं, फुल्ली ऑर्गेनाइज्ड कंप्लीट कोर्स के साथ। आपसे किसी भी तरीके का कोई भी सब्सक्रिप्शन परचेस करने के लिए नहीं कहा जाता है, एक भी रुपए का आपसे शुल्क नहीं लिया जाता है। सारी चीजें एकदम निःशुल्क फ्री में प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो और magnet brains जो है यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.